पूर्व मुख्यमंत्री वनेता प्रतिपक्ष जराम ठाकुर ने मुख्यमंत्री द्वारा पेश किये गए बजट को निराशा जनक और जनता को गुम्रहा करने वाला बताया है। उन्होंने कहा कि सत्ता में आने से पहले कॉंग्रेस वाराज जूटी गारेंटियों के नाम पर लोगों को प्रामित करने का प्रायास किया गया और अब जूटी घोशनाए कर सरकार एक बार फिर से जूट बोल रही है। जराम ठाकोर ने कहा कि पिछले बजट में की गई घोशनाओं को भी अभी तक पूरा नहीं किया गया है। जूटी गारंटियों दे करके गारंटी पूरी नहीं हुई। फिर सत्ता हासिल हुई तो पहला बजट प्रस्तूत किया जो गोशना की उनमें से 95% जो योजनाए उनने गोशना की ही जो वादे उनने किये थे पहले बजट में उनमें से कुछ काम हुआ ही नहीं। और उसके बाद अभी हाल ही में इस बजट में जो मुक्या मंत्री जी फिर से जूट बोल करके लोगों को गुमरा करने की दिशा में प्रत्म कर रहे हैं।